Hello friends, welcome to my channel economics optional. आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है optimum tariff. बट टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले I request you to please like, share, subscribe and comment. Your support is extremely important, so please subscribe my channel. और साथ ही आप लोगों के लिए अनाउंसमेंट भी है, इसी चैनल के ऊपर हम लोगों ने क्विक रिवीजन के लिए एक प्लेलिस्ट स्टार्ट की है, तो प्लीज आप लोग उसको भी देखें ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा हेल्प हो सके टू रिवाइज क्विकली। अब हम टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। देखिए, optimum tariff की अगर हम बात करें तो 2008 में upsc ने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा है on the topic of optimum tariff. Question क्या है? Explain the conditions under which optimum tariff is likely to be high और जीरो। आज हम क्या करेंगे, जैसे हम ऑलरेडी आगे भी करते हैं, हम लोग क्या करेंगे आज की क्लास में हम लेक्चर पार्ट डिस्कस करेंगे। आफ्टर that आप लोग अपने बेसिस पे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए, अदरवाइज हम नेक्स्ट लेक्चर में भी इस क्वेश्चन को एक बार मॉडल आंसर इसका अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे। और अगर आप लोग इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लेते हैं तो प्लीज उसको आप टेलीग्राम चैनल पे शेयर करिए ताकि जितने लोग आप लोग यहाँ पे Economics पढ़ रहे हैं तो उनको ज्यादा से ज्यादा हेल्प हो सके। देखिए, optimum tariff की अगर हम बात करें तो optimum tariff में सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे हम किसकी बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे लार्ज कंट्रीज की। जब मैंने बोला कि optimum tariff का कॉन्सेप्ट जो है कि that is valid for large countries, it means मैं कहीं ना कहीं ये बात बोल रही हूँ कि optimum tariff का कॉन्सेप्ट जो है हम स्मॉल कंट्रीज के केस में डिस्कस नहीं करते। अब क्वेश्चन आता है सबसे पहला कि why for large country and why not for small country. अगर आप लोगों को पता है कि क्यों हम लार्ज कंट्रीज के लिए ही डिस्कस करते हैं और स्मॉल कंट्रीज के लिए डिस्कस नहीं करते तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर करने से पहले हम लार्ज कंट्रीज का केस डिस्कस करेंगे एंड then हम लोग देखेंगे कि स्मॉल कंट्रीज के केस में हम क्यों बात नहीं करते optimum tariff के लिए। देखिए, जब आप लार्ज कंट्री की बात करते हैं तो याद करिए वापस से ग्रोथ एंड ट्रेड वाला टॉपिक जो हम लोगों ने Immiserising ग्रोथ के अंदर डिस्कस किया था। तो लार्ज कंट्री की जब भी बात करते हैं तो हम लोग क्या बात करते हैं कि जब लार्ज कंट्री टैरिफ इंपोज करेगी तो टैरिफ की वजह से क्या होने वाला है, इसके terms of trade क्या होगा, चेंज होगा।
ठीक है, टैरिफ लगाने की वजह से क्या होगा, terms of trade चेंज होगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या हम बात कर रहे हैं, we are talking about terms of trade effect. और साथ में दूसरा इफेक्ट क्या आता था, प्लस वेल्थ इफेक्ट भी क्रिएट होता था। वेल्थ इफेक्ट आप लोग मुझे बताइए कि वेल्थ इफेक्ट क्या होता है। जब हम क्या बोलते हैं with the increase in the output, यहाँ पे क्या होता था हमारा, हमारे यहाँ पे क्या होता था, आउटपुट पर पर्सन इंक्रीज होता था। तो हम टैरिफ के हिसाब से क्या बात करेंगे, हम बोलेंगे कि टैरिफ की वजह से भी क्या होता है, वेल्थ इफेक्ट होता है। और अल्टीमेटली इस वेल्थ इफेक्ट की वजह से रिजल्ट क्या आएगा, इस वेल्थ इफेक्ट की वजह से रिजल्ट आता है इकोनॉमिक वेलफेयर में चेंज आता है। तो हम यहाँ पे क्या देखने की कोशिश कर रहे हैं कि टैरिफ की वजह से दो इफेक्ट्स आ रहे हैं। Number one it is the terms of trade effect and number two is the wealth effect, या जिसको हम क्या कहते हैं change in the economic welfare. ठीक है, तो मैं इसको रादर इंक्रीज की जगह मैं लिख देती हूँ चेंज इन इकोनॉमिक वेलफेयर। तो देखिए हम लोग, हम लोगों का टैरिफ किस तरीके से का होना चाहिए। हम लोगों का टैरिफ जब भी एक कंट्री टैरिफ इंपोज करेगी तो टैरिफ का नेचर किस तरीके का होना चाहिए, टैरिफ का नेचर इस तरीके का होना चाहिए जो जिसकी वजह से क्या होगा, terms of trade क्या करेंगे, इंप्रूव करेंगे। ठीक है, और आप लोगों को मैं बता भी दूं कि जब भी टैरिफ लगाती है लार्ज कंट्री तो अल्टीमेटली क्या होता है, terms of trade for that country ultimately improve ही करते हैं। ठीक है, तो ये भी हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा। और वे-, वेल्थ इफेक्ट की अगर हम बात करें तो जब टैरिफ इंपोज किया जाता है तो क्या होता है, इनिशियली क्या होता है, इकोनॉमिक वेलफेयर आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा, इंक्रीज करता हुआ दिखाई देगा, बट अल्टीमेटली लास्ट में आते आते क्या हो जाता है, इकोनॉमिक वेलफेयर कम होना स्टार्ट हो जाता है। तो हम चाहते हैं कि हम optimum tariff हमारा वहां पे हो, तो optimum tariff उस पॉइंट पे हो जहां पे क्या होना चाहिए, अल्टीमेटली हमारा इकोनॉमिक वेलफेयर क्या होना चाहिए, इंक्रीज करना चाहिए। ठीक है, आप लोगों को पता चला कि हमने किस तरीके से optimum tariff की बात करनी है। हमने कहना है कि अल्टीमेटली क्या होना चाहिए, optimum tariff वो लेवल ऑफ टैरिफ होना चाहिए जहां पे इकोनॉमी का इकोनॉमिक वेलफेयर क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्लियर हुआ यहाँ तक? मैं इसी चीज को आप लोगों को डायग्रामेटिकली समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए यहाँ पे हम क्या लेंगे, हम offer curve टेक्निक की बात करेंगे। reciprocal demand वाला लेक्चर याद है? जिन लोगों ने लेक्चर नहीं देखा reciprocal demand का तो प्लीज उसको भी देखिए। international economics की प्लेलिस्ट के अंदर आप लोगों को वो लेक्चर मिल जाएगा, तो प्लीज उसको भी देखिए एंड then इस लेक्चर को देखिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, गुड एक्स एंड यहाँ पे है गुड वाई।
OB, OB क्या है? OB is the offer curve for country B and OA is the offer curve for country A. हमने बोला कि दो हमारे पास offer curve है, जहां पे एक offer curve कौन सी है? OA, जो किसकी है? For country A, and OB is the offer curve for country B. Clear यहां तक? यहां तक कोई डाउट? देखिए अब आप लोगों को पता है जब मैंने बोला OB is the offer curve for country B, it means good X क्या है? A का exportable and B का importable. For country B it is importable. Likewise अगर मैं गुड Y की बात करूं तो गुड Y क्या है? देखिए OA की तरफ यहाँ पे इसका A, OA curve का मुंह किसकी तरफ खुल रहा है? Y axis की तरफ। It means good Y क्या है? A country का importable and B का exportable. और हमें पता है कि एग्जैक्ट terms of trade हमें किस तरह कहाँ पे मिलते हैं, जहां पे OA and OB offer curve क्या करने वाली है, इंटरसेक्ट करेगी। हमने बोला यहाँ पे this is the point, इस पॉइंट को मार्क कर दीजिए C। हमने बोला हमें एग्जैक्ट terms of trade कहाँ मिले, C पे। जैसे ही country A, country A is what? Country A is home country और लार्ज कंट्री केस ही हम डिस्कस कर रहे हैं। जब हमने बोला country A which is which is home country, उसने क्या किया, उसने टैरिफ इंपोज किया। टैरिफ इंपोज करने से क्या होगा, volume of trade कम होगा ज्यादा होगा? कमेंट बॉक्स में बताइए टैरिफ इंपोजिशन के बाद क्या होने वाला है, volume of trade कम होगा। जब हमने बोला after the imposition of tariff volume of trade कम हुआ और हम कहाँ पे शिफ्ट कर गए, हम कहीं यहाँ पे शिफ्ट कर गए, ठीक है। इसको आप नाम दे दीजिए ओ ए वन, ठीक है। Now offer curve for country A moves to O A one. इसका मतलब अब terms of trade क्या आएंगे, this is the terms of trade. Clear? अब इसको नाम दे दीजिए सी डी डी, ठीक है। हमने बोला अब क्या हुआ, नाउ अब हमारी offer curve कहाँ पे शिफ्ट होगी, from O A to O A one. Now the terms of trade is shown by O D. मैं ओ डी को लाइन नहीं बना रही क्योंकि बहुत ज्यादा क्लमजी हो जाएगी डायग्राम, ठीक है। तो आप लोगों को पता चला कि यहाँ पे क्या हुआ, टैरिफ इंपोज हुआ, volume of trade फॉल किया। बट आप लोग मुझे बताइए कि terms of trade क्या हुए, बेटर हुए या वर्स हुए? बेटर हुए। क्यों बेटर हुए, आपको किस तरीके से पता चला? देखिए यहाँ पे जो terms of trade line है वो क्या है हमारी, that is steeper.
Steeper as compare to OC line. हमारी जो new terms of trade line है that is OD is steeper. It means terms of trade आपके क्या हो गए, terms of trade improve कर गए। ठीक है, मैंने आपको terms of trade बता दिया, लेकिन अब हम क्या करेंगे, चलो एक बार और शिफ्ट करते हैं एंड then मैं इकोनॉमिक वेलफेयर की तरफ आऊँगी। ठीक है, हमने बोला कंट्री ने क्या किया, कंट्री ने फर्दर टैरिफ लगाया। जब कंट्री ने फर्दर टैरिफ लगाया उसकी जो offer curve है वो कहाँ शिफ्ट होगी, यहाँ पे। ठीक है, ओ ए टू। अब हमारे, अब जो terms of trade है वो कहाँ पे आएँगे, ओ ई लाइन। ठीक है, O E line will show the exact terms of trade for country A and country B. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपको पता चल गया सी डी ई, यहाँ तक क्लियर है। अब हमने क्या किया, मैंने आपको हमेशा बोला कि terms of trade तो क्या कर रहा है, इंप्रूव कर रहा है फॉर कंट्री ए। अब हमें क्या दिखाना है, वेलफेयर। वेलफेयर का कैसे दिखाते हैं हम, वेलफेयर हम लोग दिखाते हैं थ्रू इंडिफरेंस कर्व। ठीक है, हम इंडिफरेंस कर्व से दिखाते हैं तो हम क्या करेंगे, हमने बोला कि हम पहले क्या था, पहले आपकी इंडिफरेंस कर्व थी यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे आए तो आपकी इंडिफरेंस कर्व आ गई यहाँ पे, आईसी टू चेंज हो रही है। और यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे इंडिफरेंस कर्व आ गई यहाँ पे आईसी थ्री। ठीक है, तो हमने बोला कि जब सी टू डी आप मूव किए आपका क्या हुआ, इकोनॉमिक वेलफेयर इंप्रूव हुआ। क्यों इंप्रूव हुआ, because हम क्या किए, हम हायर इंडिफरेंस कर्व की तरफ शिफ्ट करके। ठीक है, आईसी वन टू आईसी टू का मतलब ही क्या है, हमने क्या किया, हम हायर इंडिफरेंस कर्व पे मूव हो गए, शिफ्ट हो गए। IC two to IC three again higher indifference curve, clear यहाँ तक कोई इशू? अब कंट्री अगर सोचती है कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे और टैरिफ इंपोज करना चाहिए, तो कंट्री क्या करेगी, कंट्री फिर से क्या करेगी, इस तरीके से टैरिफ लगाएगी और फर्दर क्या होगा, उसका, उसकी जो offer curve है वो फर्दर शिफ्ट करेगी। नाउ हम एज्यूम करते हैं अब क्या हो गया, O E A three is the new offer curve for country A. जब हमने बोला O A three is the new offer curve for country A, it means क्या हुआ, terms of trade इंप्रूव हुए, फर्दर इंप्रूव हुए। ठीक है, तो और आप लोगों को क्या पता होना चाहिए इसके अलावा, यहाँ पे हमें क्या देखना है, हमें देखना है वेलफेयर। तो वेलफेयर आपको कैसे देखने को मिलेगा, जब हम क्या करेंगे, जब हम साथ में क्या देखेंगे, हम देखेंगे आईसी कर्व। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप ध्यान से देखिए, अगर मैं ये, अगर मैं इस कर्व को शिफ्ट, ठीक है, ये ब्लू लाइन थी, वन सेकेंड।
अगर मैं आपकी ब्लू लाइन को शिफ्ट करूं और यहाँ पे हमने बोला कि जो हमारी इंडिफरेंस कर्व है इस पॉइंट के ऊपर वो कौन सी है, वो IC2 है, but IC2 is lesser than, ठीक है, lower than what IC3। It means आपका वेलफेयर अब इंप्रूव नहीं हुआ, ऑल्दो आपके terms of trade इंप्रूव हुए, बट हमने क्या बोला, हमारे कंट्री के अंदर इकोनॉमिक वेलफेयर क्या हो गया, वर्सन हो गया। तो हमने क्या देखना था, हमें क्या, हमें उस पॉइंट तक टैरिफ लगाना है जहां पे इकोनॉमिक वेलफेयर क्या करेगा, इंप्रूव करेगा। और अगर आप इसको ध्यान से नोट करिए तो हमारा जो इकोनॉमिक वेलफेयर है वो कहाँ पे इंप्रूव कर रहा है, जहां पे वो क्या है, टेंजेंट है, tangent with the foreign country offer curve, ठीक है, जहां पे तो यहाँ पे क्या है, फॉरेन कंट्री की offer curve क्या है, इंडिफरेंस कर्व टेंजेंट है। तो हमने क्या बोला कि कंट्री क्या करेगी, कंट्री उस लेवल तक टैरिफ इंपोज करेगी जहां पे क्या होगा, अल्टीमेटली उसका इकोनॉमिक वेलफेयर मैक्सिमम होगा। और हमें क्या करना है, हमें terms of trade को मैक्सिमम नहीं करना, हमें terms of trade को क्या करना है, we try to optimize terms of trade rather than maximize terms of trade. तो आप लोगों को क्या पता चला कि वो पॉइंट हमें कहाँ पे मिल रहा है, वो पॉइंट हमें मिल रहा है जहां पे इंडिफरेंस कर्व टेंजेंट है to the foreign countries offer curve, home country offer curve नहीं, किसके साथ टेंजेंट है, foreign country offer curve. Clear हुआ यहाँ तक? This is the large country case. तो अब मैं आपको इसका राइट अप दूंगी और फिर हम लोग देखेंगे why not for the small country. Write up पढ़ने से पहले आप लोगों को दो तीन चीजों का दिमाग में भी रखना है, वो क्या है। सबसे पहली बात मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि जब भी हम टैरिफ इंपोज करेंगे तो क्या होने वाला है, volume of trade फॉल करेगा, तो it is a negative effect, ठीक है। दूसरी चीज हम लोगों को क्या पता होना चाहिए कि जब भी टैरिफ लगेगा terms of trade इंप्रूव करेगा, और तीसरा वेलफेयर पॉजिटिव भी हो सकता है या नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या बात करने वाले हैं, please read it. The optimum tariff is that rate of tariff that maximizes the net benefit. हमने यहाँ पे नेट बेनिफिट की क्यों बात की, क्योंकि हमें क्या देखने को मिल रहा है, एक पॉजिटिव इफेक्ट, एक negative effect resulting from the improvement in the nation's terms of trade against the negative effect resulting from the reduction in the volume of trade, that is starting from free trade position as the nation increases its tariff rate, its welfare increases up to a maximum. ठीक है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, जब हम क्या करते थे, हमने क्या किया, ये हमारी क्या थी, offer curve for O A and O B, ठीक है। मैंने आपको बोला कि टैरिफ इंपोज किया, offer curve शिफ्ट हो रही है, लेकिन यहाँ पे अगर आपने ध्यान दिया होगा हमारी क्या हो रही है, हमारी ट्रेड इंडिफरेंस कर्व भी शिफ्ट हो रही है, लेकिन यहाँ पे IC1 था, यहाँ पे IC2 था, ठीक है। फिर हमने फर्दर किया, हम क्या शिफ्ट हो गए, हमने IC।
आईसी थ्री पे शिफ्ट हो गए। तो कहने का मतलब क्या है कि हम हायर इंडिफरेंस कर्व की तरफ मूव कर रहे हैं, और जब भी हम हायर इंडिफरेंस कर्व में मूव करते हैं, शिफ्ट करते हैं टुवर्ड्स हायर इंडिफरेंस कर्व, तो आप लोगों को पता है कि अल्टीमेटली हम किसकी बात कर रहे हैं, we are talking about more satisfaction. हम क्या बात कर रहे हैं कि हमारा वेलफेयर इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पे उन्होंने वही बात की है, that is starting from the free trade position, as the nation increases its tariff rate, its welfare increases up to a maximum, that is the optimum tariff, and then declines. क्योंकि उसके बाद मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, उसके बाद अगर फिर से हमने शिफ्ट किया तो हम क्या हैं, हम पीछे किसी इंडिफरेंस कर्व में लाई कर रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब आईसी थ्री से नीचे की कर्व में आगे जब आप लोअर कर्व की तरफ मूव करोगे तो इसका मतलब क्या है कि हम लोगों का इकोनॉमिक वेलफेयर क्या हुआ, वहां पे फॉल कर गया। There is a loss of economic welfare in the economy and then declines as the tariff rate is raised past the optimum tariff. ठीक है, तो optimum tariff कहाँ पे था, जहां पे आपका क्या हुआ, टेंजेंट हुआ, IC three, this is the point of optimum tariff, यहाँ पे हमने लिखा भी है, ठीक है। Eventually the nation is pushed back towards the autarky point with a prohibitive tariff. ये मैं आप लोगों को लाइन समझाती हूँ, अभी तक आपको I hope यहाँ तक, इससे पहले यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, ठीक है। यहाँ तक एक बार फिर से रीड आउट करिए। The optimum tariff is that rate of tariff that maximizes the net benefit resulting from the improvement in the nation's terms of trade against the negative effect resulting from the reduction in the volume of trade, that is, starting from the free trade position, as the nation increases its tariff rate, its welfare increases up to a maximum, that is the optimum tariff, and then declines as the tariff rate is raised past the optimum tariff. Clear? अब यहाँ इसका मतलब क्या है, देखिए हमने बोला कि कंट्री अगर इसके बियॉन्ड भी टैरिफ लगाएगी, ठीक है, कंट्री टैरिफ लगा रही है तो क्या होगा, volume of trade further decline करता जा रहा है। जब आपका volume of trade डिक्लाइन कर रहा है और अल्टीमेटली क्या होगा, एक पॉइंट के बाद रिटेलिएशन भी स्टार्ट हो जाएगा। दूसरी कंट्री जो फॉरेन कंट्री है वो क्या यूज करेगी, वो रिटेलिएटरी टैरिफ यूज करेगी। यहां से आपने टैरिफ लगाया और आपके टैरिफ लगाते ही क्या हुआ, volume of trade फॉल कर गया। वहां से रिटेलिएटरी टैरिफ हुआ, volume of trade further fall हुआ। फॉल करते करते एक टाइम ऐसा भी तो आएगा जहां पे क्या हो जाएगा, volume of trade जीरो हो जाएगा। जब हमारा volume of trade जीरो हो गया, it means हम क्या कर रहे हैं, हम तो बात कर रहे हैं क्लोज्ड इकोनॉमी की, और उसी को क्या कहते हैं हम, उसी को हम कहते हैं ऑटॉर्की स्टेज। क्या कहते हैं, ऑटॉर्की। क्या क्लियर?
तो अब यहाँ पे देखिए हम लोगों ने क्या बोला, हमने बोला ये वही डायग्राम को जो मैंने पहले डिस्कस किया आप लोगों के साथ, मैं उसी डायग्राम की बात कर रही हूँ। बस यहाँ पे मैं चेंज क्या कर रही हूँ, यहाँ पे जो मेरा फर्स्ट terms of trade था उसको मैं नाम दे रही हूँ ओ टी नॉट, ठीक है। वही डायग्राम है, आप लोगों ने अगर नहीं भी बनाई है तो प्लीज अपनी अपनी नोटबुक से बनाइए। तो अब यहाँ पे हमने उसी डायग्राम को एक्सप्लेन किया है। At free trade equilibrium O A and O B जो हमारी offer curves हैं, हमने लिखा that intersect at some point, जिसका हमने नाम दे दिया C, thereby representing terms of trade line O T naught, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा एरर आ गया, नॉट को आप लोग सबस्क्रिप्ट में लिखेंगे। When country A, that is home country, imposes tariff, its offer curve shifts to OA1. इसको भी आप लोग ऐसे लिखें, intersecting OB, that is foreign country offer curves at some point D, and now terms of trade line becomes steeper, indicating what? Indicating improved terms of trade and also its welfare improves as shown by indifference curve or trade indifference curve, जो भी आप लिखना चाहे। Then IC2, subscript में 2 भी लिखना। At point D, country A has reached a reached a point of tangency between its highest indifference curve and the foreign country offer curve, and the tariff at this point is optimum tariff. Clear यहाँ तक? तो ये चीज हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। अगर फिर भी आप लोगों को कोई इशू है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। और मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं कि इसके लिए जो आप लोगों को, आप लोग कोई भी मटेरियल रेफर कर सकते हैं, बट जो मैंने रेफर किया है that is Salvatore and Manure, दोनों बुक्स रेफर की गई हैं। तो ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक आप लोग अगर बुक से नहीं भी पढ़ते हैं फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एक क्वेश्चन भी आता है कि what if country A goes on imposing more tariff. जब मैंने आप लोगों को बताया था कि optimum tariff, अगर हमने बोला कि optimum tariff हमारा इस पॉइंट पे आ गया, यहाँ पे क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अगर इसके बियॉन्ड भी टैरिफ लगाते जाएं तो क्या होगा। अगर इसके बियॉन्ड टैरिफ लगाओगे तो क्या होगा। सबसे पहला यहाँ पे उसने इसी चीज का आंसर दिया है कि यहाँ पे क्या होने वाला है, इकोनॉमिक लॉस होने वाला है। क्योंकि आप लोगों को अभी तक समझ आ गया होगा कि हम क्या करेंगे, हम कहीं ना कहीं लोअर इंडिफरेंस कर्व की तरफ मूव करने वाले हैं, ठीक है। If we assume that country A imposes tariff over imported goods from country B, its offer curve shifts to OA2, intersecting OB at E. Here terms of trade improves but economic welfare declines as shown by lower indifference curve. Clear? यहाँ तक?
अब हमारा क्वेश्चन आता है कि optimum tariff की बात हम लार्ज कंट्री केस पे क्यों करते हैं और स्मॉल कंट्री केस पे क्यों नहीं करते हैं। देखिए, अगर आप लोगों ने इमिसराइजिंग ग्रोथ वाला टॉपिक पढ़ा हो और जिन लोगों ने नहीं पढ़ा उसका लिंक भी आप लोगों को international economics की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो प्लीज उसको पढ़िए।
क्योंकि वो जो टॉपिक है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट और काफी लेंथी टॉपिक है। अगर आप बुक में देखेंगे तो आप प्लीज उसकी तरफ भी जाइए। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं कि हम optimum tariff की बात स्मॉल कंट्री पे क्यों नहीं करते। अगर आप लोगों को ने इस टॉपिक में स्मॉल कंट्री का मैंने आप लोगों को क्या समझाया था वाइल एक्सप्लेनिंग इमिसराइजिंग ग्रोथ, मैंने आप लोगों को समझाया था कि स्मॉल कंट्री क्या है, जो आपके ग्लोबल प्राइसेस को ऑल्टर नहीं करती है। Small country do not have the capacity to alter global prices. But अगर आप terms of trade को एनालाइज करिए, terms of trade क्या है? Terms of trade is the ratio of export prices to the import prices. जब हमने बोला कि terms of trade is the ratio of the export prices to the import prices, इसका मतलब जब टैरिफ लगाने से terms of trade चेंज हो रहा है तो इसका मतलब प्राइसेस पे ही इंपैक्ट आ रहा है। बट हमने बोला small country is not a price maker, it is a price taker. तो सबसे पहला पॉइंट आप लोगों को क्या ध्यान रखना है, small country is a price taker. Clear? दूसरी चीज, स्मॉल कंट्री की अगर आपको याद होगा, स्मॉल कंट्री जो मैंने आप लोगों को बताया था, हमने क्या बोला था, small country means not a very important country. जब हमने बोला कि स्मॉल कंट्री जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री नहीं है इकोनॉमी के अंदर, इसका मतलब उस वो डिमांड भी बहुत ज्यादा क्रिएट नहीं करती और सप्लाई भी बहुत ज्यादा क्रिएट नहीं करती। तो अगर सप्लाई साइड पे बात करें तो हमने बोला कि वो सप्लाई ज्यादा क्रिएट नहीं करती, इसका मतलब उसको क्या, वो क्या करेगी, वो डिपेंड करेगी majorly on the imported products. अगर वो इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स के ऊपर टैरिफ लगाए तो वो अपनी नीड्स को कैसे फुलफिल करेगी। तो सप्लाई इज अनदर रीजन, ठीक है। फिर अगर डिमांड साइड की बात करो, कंट्री के अंदर बहुत ज्यादा डिमांड क्रिएट नहीं हो रही तो मार्केट्स के लिए उनके एंटरप्रेन्योर क्या करेंगे, उनके एंटरप्रेन्योर बाकी कंट्रीज को टारगेट करने की कोशिश करेंगे। वो चाहेंगे कि उनका जो मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट है वो कहाँ पे सेल हो, in some other country, in some foreign country. तो डिमांड साइड भी आप लोगों को समझ आ गया। फिर अगर हम बात करें स्मॉल कंट्री की, तो स्मॉल कंट्री में आप लोगों को याद होगा कि जब हमने फ्री ट्रेड वाला किया था तो फ्री ट्रेड में आपको याद होगा हम किसकी बात करते थे, एमएनसीज की बात करते थे। तो इट मीन स्मॉल कंट्री को क्या चाहिए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट चाहिए। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट उसको कहाँ से चाहिए, फॉरेन कंट्री से चाहिए। तो जब फॉरेन कंट्री के इंपोर्ट्स पे ही वो टैरिफ लगाना स्टार्ट हो जाएगी, क्या फॉरेन कंट्रीज वहां पे सॉरी डायरेक्टली इन्वेस्ट करने को तैयार होंगे या नहीं होंगे? तो हम ये भी तो कह सकते हैं कि टैरिफ की वजह से एफडीआई भी बहुत हद तक इंपैक्ट होगी इन कंट्रीज पे। और लास्टली अगर स्मॉल कंट्री ने टैरिफ लगाया तो इसको कहीं ना कहीं लार्ज कंट्री से क्या करना, क्या फेस करना पड़ेगा, रिटेलिएटरी tariff. तो लेकिन रिटेलिएटरी टैरिफ जैसी सिचुएशंस के लिए तो ये कंट्रीज तैयार होती ही नहीं है, क्योंकि अगर रिटेलिएशन उन लोगों ने किया तो क्या होगा, इनका, इनके लिए इंपोर्ट्स भी मुश्किल हो जाएँगे प्लस एक्सपोर्ट्स भी मुश्किल हो जाएँगे। दैट्स वाई हम जब भी optimum tariff की बात करते हैं हम किसकी बात करेंगे, लार्ज कंट्री की रादर देन स्मॉल कंट्री। और आप लोगों को ये सारे जो रीजंस हैं वो याद होने चाहिए, क्योंकि सैल्वेटोर में अगर आप लोग सैल्वेटोर आप लोगों ने पढ़ी होगी तो सैल्वेटोर डायरेक्टली टॉक्स अबाउट कि हम optimum tariff की बात करेंगे लार्ज कंट्री केस में, तो ये रीजंस आपको नहीं मिलेंगे और मैन्योर में भी नहीं मिलेंगे। और मैन्योर में तो वहाँ पे तो optimum tariff और लार्ज कंट्री का केस दिया ही नहीं है, डायरेक्टली optimum tariff को डिफाइन किया है। ठीक है, तो आप लोगों को क्या पता होना चाहिए, जो लोग मैन्योर से भी पढ़ रहे हैं उनको भी पता होना चाहिए, जब हम optimum tariff की बात करेंगे आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, हम लार्ज कंट्री के बारे में बात करने वाले हैं। और दूसरा आप लोगों को क्या दिमाग में आना चाहिए, हम लोग, अ, स्मॉल कंट्री पे बात नहीं करेंगे।
आई होप अभी तक आप लोगों को इस टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब हम देखेंगे कि किन फैक्टर्स की वजह से फॉरेन कंट्री की offer curve मूव करेगी या शिफ्ट करेगी। तो सबसे पहला फैक्टर क्या है, टेक्नोलॉजिकल, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस। तो कई बार क्या होता है कि फॉरेन कंट्री के अंदर टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट दिखाई देती है। जब टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट दिखाई देती है फॉरेन कंट्री के अंदर तो उसकी वजह से होता क्या है, उसकी वजह से offer curve में किस तरीके का इंपैक्ट आता है। तो let's see, this is O, O A and this is O B. जब हमने बोला कि offer curve पे हमारा क्या आया, इंपैक्ट आया, तो फॉर एग्जाम्पल पहले, पहले this is the indifference curve, अब हमने क्या बोला, foreign country that is country B, वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट होगी। तो उस समय आपको क्या याद रखना है, foreign country that is country B, उसकी offer curve कहाँ पे शिफ्ट होगी, टूवर्ड्स लेफ्ट, यहाँ पे शिफ्ट होगी। ठीक है, नाउ हमने क्या बोला यहाँ पे, अब इंटरसेक्शन का पॉइंट कहाँ पे आया है, यहाँ पे, तो terms of trade क्या हो गए, चेंज हो गए। तो देखिए पहले terms of trade ये थे, अब क्या हो गए, terms of trade यहाँ पे शिफ्ट हो गए। पहली बात, इसका मतलब जब आपकी फॉरेन कंट्री में क्या हुआ, टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट हुई, तो होम कंट्री के लिए क्या होने वाले हैं, terms of trade इंप्रूव होने वाले हैं, पहला इंपैक्ट। और दूसरा इंपैक्ट अगर आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे पहले क्या था आईसी वन, अब क्या है आईसी टू। इसका मतलब क्या है, आपके यहाँ पे इकोनॉमिक वेलफेयर भी कंट्री के अंदर क्या हुआ, इंप्रूव हुआ। तो टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हुई कहाँ पे, in country B, foreign country के अंदर, और उसकी वजह से दो इंपैक्ट आपको देखने को मिले। Number one, terms of trade improve हुआ, और नंबर टू आपको क्या देखने को मिला, नंबर टू हमें देखने को मिला व्हाट इकोनॉमिक वेलफेयर में भी इंप्रूव हमें देखने को मिला। क्लियर हुआ यहाँ तक? और आप में से मुझे कोई बताए कि volume of trade पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, एनीवन? तो देखिए volume of trade क्या हुआ, volume of trade इंप्रूव हुआ। जैसे यहाँ पे अगर मैं वीट की बात करूं, यहाँ पे मैंने बोला टेक्सटाइल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब हम यहाँ पे थे एट पॉइंट डी, तो आप यहाँ पे देखिए हम क्या कर रहे थे, हमने बोला कंट्री ए क्या कर रही थी, country A O X one of wheat दे रही थी टू कंट्री बी, और कंट्री बी क्या कर रही थी in return to this O Y one of textile दे रही थी कंट्री ए को। बट जैसे ही टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट हुआ उसके बाद हम यहाँ पे मूव कर गए। जब हम यहाँ पे इस पॉइंट पे शिफ्ट किए तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अब क्या हो रहा है, अब कंट्री बी जो है, country B is offering what, country B is offering O Y T two textile to country A and country A in return offering O X two of wheat to country B. तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिला, volume of trade भी कहीं ना कहीं इंप्रूव हुआ। ये तो हुआ टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस। लेकिन कभी कभार मैंने क्या बोला, आपने टैरिफ लगाया, दूसरी कंट्री क्या कहेगी, कहेगी मैं भी टैरिफ लगाऊंगी, तो हम क्यों चुप बैठेंगे। तो दूसरा क्या हुआ, दूसरा इज रिटेलिएटरी। देखिए आपने टैरिफ लगाया, आप क्या हो गए यहाँ पे आ गए ओ ए वन पे, दूसरी कंट्री ने टैरिफ लगाया, दूसरी कंट्री ने टैरिफ लगाया तो मूवमेंट कहाँ आएगी, शिफ्ट ध्यान से देखना। अब हम शिफ्ट करेंगे इस साइड। पहले टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस में क्या था, लेफ्टवर्ड शिफ्ट था, ठीक है। अब क्या हुआ, अब राइटवर्ड शिफ्ट हुआ। और अगर हम एज्यूम करें this is the optimum tariff position for country A, ठीक है, हमने बोला this is the optimum tariff condition for country A, जब सिर्फ कंट्री ए ही क्या कर रही थी, टैरिफ इंपोज कर रही थी, ठीक है। लेकिन जैसे ही कंट्री बी ने रिटेलिएशन किया तो आप क्या हुए, आप optimum tariff tariff सिचुएशन से क्या करोगे, शिफ्ट करोगे। तो जब भी कंट्री बी रिटेलिएट करेगी इट मींस अब आपने, आप जिस पोजीशन पे थे that is not your optimum tariff position, अब आपकी टैरिफ पोजीशन शिफ्ट होने वाली है। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? अब हमारा यहाँ पे एक और टॉपिक बचा है, that is optimum tariff formula.
Optimum tariff formula plus जो 2008 का क्वेश्चन है, हम क्या करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर दोनों चीजों को इकट्ठे ही डिस्कस करेंगे। आई होप आज का लेक्चर आप लोगों को वैल्यूएबल लगा हो। अगर फिर भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है आज के लेक्चर पे तो प्लीज उसको कमेंट बॉक्स पे लिखिए, ठीक है। तो thank you for watching and please like, share, subscribe and comment.